हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहीन और आज मैं बनाऊंगी परवल आलू की तेल वाली अच्छी चुरचुरी सी सब्ज़ी बनाऊंगी, जो कि जो नहीं भी खाने वाले ना वो बच्चे बड़े सभी उंगलियां चाट के दाल चावल रोटी के साथ खा सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए ज़्यादा कुछ रेसिपी नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल रेमेडी के साथ आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए बताती हूँ कि इसको बनाने के लिए कैसे क्या चीज़ों की ज़रूरत है और कैसे बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैंने गैस पे गैस पे पैन चढ़ा दिया है, उसमें मैंने टू टीस्पून भर के ऑयल ऐड किया है। ऑयल को अच्छे से हार्ड गर्म कर लेना है। ऑयल मेरे मुझे थोड़ा सा ऑयल है इसमें ज़्यादा ऐड करना है। ऑयल ऐड करने के बाद इसमें दो बड़े प्याज कट किए थे मैंने, वो मैंने इसमें डाल लिया है। बारीक प्याज कट करके आपको इस बारीक प्याज को अच्छे से तेल में फ्राई करना है हाई फ्लेम पे। और ना मेरे को जो परवल आलू जो है देखिए मैंने काट के पतले पतले आकार में रखे हुए हैं, उसको धो के अच्छे से साफ़ करके मैंने अलग साइड में रख दिया। आलू भी अच्छे से पतले का आकार में कट कर लिए हैं। और प्याज को मुझे हल्का गोल्डन ब्राउन करना है, ज़्यादा हाँ ज़्यादा ओवरलैप नहीं करना है, बस हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ना तब मुझे इसमें जो परवल आलू मैंने कट करके रखे हुए वो इसमें डालने हैं। इसमें मैंने दो सूखी दो सूखी लाल मिर्च डाली हुई है। इससे क्या है ना सब्ज़ी का जो मज़ा है ना वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए मेरा प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मुझे मुझे आलू को पहले डालना है। पहले क्या है कि आलू अगर अच्छे अगर आलू अगर डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे ना तो फिर ठीक रहेगा, क्योंकि परवल तो बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। तो पहले मुझे आलू को प्याज में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है और फ्लेम मेरा हाई रहेगा, फ्लेम को लो नहीं करना है, नहीं तो तेल में फ्राई जो सब्ज़ी मैं बना रही हूँ वो वैसा नहीं बन पाएगा। अब मुझे इसमें नमक ऐड करना है। इसमें नमक ऐड करने के बाद इसको अच्छे से चला देना है और फ्लेम को हाई रखना है। आप चाहे तो हाई फ्लेम करके इसको ढक भी सकते हैं, लेकिन मैं खुला ही पका रही हूँ क्योंकि मुझे चुरचुरी सी सब्ज़ी पकानी है तेल में फ्राई वाली। अब देखिए मैंने इसमें रेड रेड पाउडर डाला, रेड मिर्ची डाला है इसमें, और मैंने ब्लैक पेपर पाउडर डाला है थोड़ा सा। उसके बाद फिर इसको चला देना अच्छे से। फ्लेम को मुझे हाई रखना है फ्रेंड्स, फ्लेम को फ्लेम को लो नहीं करना है गैस के फ्लेम को, और इसको अच्छे से चला देना है ताकि जो मैंने रेड मतलब लाल मिर्च पाउडर जो डाले वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें मैंने चार हरी मिर्च का कटी हुई मैंने इसमें डाली है, चार हरी मिर्च डाली है। सब्जियों में हरी मिर्च डालने से ना सब्जियों का टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है फ्रेंड्स। तो लाल मिर्च थोड़ा सा इग्नोर करें और सब्जियों में ज़्यादा हरी मिर्च यूज़ किया करें। अब इसको अच्छे से चला देना है। देखिए मेरा जो आलू है अच्छे से फ्राई हो गया पूरा। अब जो पटल मैंने काट के रखे हुए थे परवल, उस सारे परवल को इसमें डाल लेना है और अच्छे से इसको ऊपर नीचे अच्छे से चला लेना है ताकि जो ऑयल है वो सारा परवल में ऑब्ज़र्व हो अच्छे से, ताकि मेरा परवल जो है वो भी अच्छे से फ्राई हो आलू के साथ साथ। अच्छे से चला लेना है। देखिए जैसे मैं चला रही हूँ।
गैस का फ्लेम मेरा हाई ही रहेगा। उसके बाद मुझे ढक देना है दस मिनट के लिए। देखिए दस मिनट हो चुका है। अब मुझे इसको चला लेना है ताकि नीचे ना लग जाए, क्योंकि गैस के फ्लेम तो मैंने हाई रखा है, लो नहीं किया है। तो अगर नहीं चलाऊंगी दस मिनट बाद तो नीचे लग के नहीं ये जल सकता है। तो मुझे इसको चलाते रहना है थोड़ा थोड़े देर में। देखिए तो फिर से मैं इसको अच्छे से चला ले रही हूँ। हर दस दस मिनट में इसको अच्छे से चला लेना है और चेक करना है कि परवल गल गया है और आलू भी गल गया है कि नहीं। तो लगभग अब मेरा एटी परसेंट तक तो फ्राई हो ही चुका है परवल आलू। देखिए मेरा पूरा सब्ज़ी अब लगभग तैयार हो चुका है। अगर आपको ओवर फ्राई करना है, ओवर चाहिए तो आप कर सकते हैं, लेकिन इतना में चलेगा। आप दाल चावल रोटी के साथ इसको सर्व करके खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो मेरा आज का जो सब्ज़ी है परवल आलू का वो पूरा अच्छे से बन के रेडी हो चुका है। तो आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।